पिंकी आज फिर से आपके लिए एक निव वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे आप अपनी डिली लटकती ब्रेस्ट को साइज में ला सकते हैं, आपनी फिगर को मेंटेंड कर सकते हैं, सुन्दर दिख सकते हैं तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूंगी कि अगर आप ने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, साथी साथ इस नौटिफिकेशन बल आइकन को भी प्रेस कीजिए, ताकि आपको होना उसका शेप में होना बहुत जरूरी है क्योंकि उसी शेप से हमारी पोडी कंप्लीट होती है, हमारा फिगर दिखाई देता है, हर ड्रेस सूट होती है, चाहे गाउनों, चाहे टॉप, चाहे जिन्सों, चाहे शूट हूँए, बहुत जरूरी है, अगर हमारी ब्रेस का कि अपनी इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कैसे आप अपनी धीली लिटकते फिगर को टाइट और सुडेल बना सकते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले हम एक खाली बॉल लेंगे उसके बाद फ्रेंड समें एड करेंगे वन स्पून अलोवेला जल उसके बाद फ्रेंड स्नेक्सीज हम एड करेंगे हाव स्पून हल लिटके फ्रेंड सिमनी हल लिटकर अलोवेला जल लिया है अब हम इस इछ़ए से मिक्स करेंगे इसे मिक्स हो चुका है अब मैं आपको बताती हूँ आपको इसे अपनी ब्रेस्ट पर अपलाई कैसे करना है फ्रेंड्स आपको अपनी फिंगर्स का यूज करना है ऐसे और अपनी ब्रेस्ट के चारो तरफ हलके हाथों से मसाज करनी है जैसे मैं आपको अपने हैंस के उपर मसाज करके दिखा रही हूँ, एंटी क्लोक वाइस आपको मसाज दीनी है, उपर की तरफ आपको प्रेस्ट की मसाज करनी है, ताकि वो लटके ना, वो साइज में आ जाएं, ऐसे आपको कम सी कम रात को सोने से पहले डेली, 10-15 दिन तक, आपको 10-15 मिनट तक मसाज देनी है, जैसे मैं आपको क्लोक वाइस और एंटी क्लोक वाइस करके दिखा रही हूँ, इन सिंपल इंटीग्रेंट से ओनली अरोवेला जल और हल्दी, सिर्फ इन दो चीजों के यूज से आप अपनी ब्रेस्ट को सही शेप में ला सकते हैं, ऐसे आपको क्लोक्वाइस और अपनी ब्रेस्ट की मसाज देनी है, अगर आप डेली 10-15 दिन के लिए मसाज करोगे, तो विधिन 15 डेज आपको अपनी ब्रेस्ट में चेंज दिखाई देंगे, आपको अपने फिगर में चेंज दिखाई देंगे, आप इतने खुष हो करें अपनी सारी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और साथ ही साथ अगर आप ने अभी तक में हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने ही किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ इस नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ता कि आपकी अगली वीडियो मिसना हो झाल